So welcome back to my YouTube channel. So यहाँ पे React JS के बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। इससे पहले वाले वीडियो में हमने देखा कि React JS में हम हेलो वर्ल्ड कैसे एडिट कर सकते हैं, कैसे प्रिंट कर सकते हैं स्क्रीन पे, और उस फाइल्स और फोल्डर के बारे में यहाँ पे हमने डिस्कस किया था। सो, इस वीडियो में हम बात करेंगे बेसिकली कैसे ये वर्क कर रहा है, यहाँ पे किस तरीके से आपको हेलो वर्ल्ड वहाँ पे दिखाई दे रहा है, कौन कौन सी फाइल्स हैं जिनमें चेंजेस करने होते हैं, कैसे आप कंपोनेंट क्रिएट करते हैं, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सो, यहाँ पे देख सकते हैं ये प्रोजेक्ट है जो हमने यहाँ पे रन करवा रखा है, जिसमें हम npm start करके यहाँ पे रन कर सकते हैं। ये अभी रन हो रहा है। अब इसको आपको क्लोज करना है मान लो, तो आप क्या करेंगे, कंट्रोल सी यहाँ पे प्रेस कर सकते हैं। ये पूछ रहा है terminate batch job, yes Y print कर देंगे, एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ये क्लोज हो जाएगा। जो प्रोजेक्ट हमारा रन हो रहा है वो यहाँ पे बंद हो जाएगा, एक तरीके से कह सकते हैं। जैसे आप इसको मैं रिफ्रेश करूँगा दोबारा से तो यहाँ पे आपको ये एक तरीके से दिखाई प्रिंट नहीं करेगा, ये काम नहीं करेगा, क्योंकि जो सर्वर है हमारा वो हमने क्लोज कर दिया एक तरीके से। अब इसको दोबारा से आपको रन करवाना है तो आप क्या करेंगे, npm और यहाँ पे स्टार्ट करके एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ये प्रोजेक्ट रन हो जाएगा, ऑटोमेटिक नई विंडो ओपन हो जाएगी, देख सकते हैं। और आपको क्लोज करना है तो आप क्या करेंगे, उस पर कंट्रोल सी प्रेस करके इसको आप क्लोज कर सकते हैं। यहाँ पे कंट्रोल सी प्रेस करके, ये मैंने आपको बताया था जस्ट कि आप इसको कैसे क्लोज कर सकते हैं। ऑलराइट, सो ये हमारा प्रोजेक्ट है, ऐप है जो यहाँ पे रन हो गया और हेलो वर्ल्ड यहाँ पे प्रिंट कर रहा है, जो कि हमने लास्ट वीडियो में यहाँ पे देखा था। अब यहाँ पे हम समझते हैं कि ये कैसे काम कर रहा है, कैसे हेलो वर्ल्ड वहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, कैसे प्रिंट हो रहा है। हालांकि लास्ट वीडियो में मैंने बताया था, बट यहाँ पे हम दोबारा से इसको अच्छे से समझेंगे। बेसिकली तीन फाइल्स हैं जिनमें हमें यहाँ पे काम करना होगा अभी। पहला है index dot H T M L, इसको मैं ओपन कर लेता हूँ, जो कि पब्लिक फोल्डर के अंदर है। सेकंड होगा सोर्स फोल्डर के अंदर, यहाँ पे हो जाएगा ऐप डॉट जे एस, ठीक है, और थर्ड हो जाएगा यहाँ पे index dot J S. Sorry, ये सी एस एस है, ये अभी इससे हमें कोई काम नहीं है, इन सबको मैं रिमूव कर देता हूँ क्योंकि हमने कोई सी एस एस अप्लाई नहीं कर रखा है। Index dot C S S और इस तरीके से app dot C S S है, इसको भी मैं रिमूव कर देता हूँ क्योंकि इसमें कोई अभी हमें यहाँ पे किसी भी प्रकार की सी एस एस फाइल वगैरह हम नहीं रखना चाहते। हम सिर्फ वापस से बिल्कुल बिगिनिंग से लिखेंगे हम सारी। तो ये जो सी एस एस कोड था वो हमने रिमूव कर दिया क्योंकि हम हमारे फाइल में यहाँ पे कोई भी सी एस एस अप्लाई नहीं कर रखा है। अब हमें बिल्कुल सिंपल है, ठीक है। सो पहला ऐप डॉट जे एस, एक हो गया index dot H T M L और एक हो गया यहाँ पे इंडेक्स डॉट जे एस, ठीक है। सो सबसे पहले यहाँ पे मैंने बताया था आपको जो index dot H T M L file है ये हमारा मेन फाइल है, यहाँ से हमारा प्रोजेक्ट एक तरीके से रन करना स्टार्ट करता है, ठीक है। जिसमें हमने क्या किया, simple H T M L code है, यहाँ पे एक डिव टैग बनाया हुआ है हमने और उसकी I D यहाँ पे है रूट, ठीक है। सो अब इसमें हमें एक तरीके से क्या करना है, ये हमारा प्रोजेक्ट है, एक तरीके से यहाँ पे जो भी हमें कुछ स्क्रीन पे दिखाना है वो सब यहाँ पे लिखना है एक तरीके से। बट हम क्या करेंगे, कंपोनेंट के द्वारा करेंगे। लेट से हमें हेलो वर्ल्ड प्रिंट करना था, तो हेलो वर्ल्ड प्रिंट करना था तो हम क्या करेंगे, एक कंपोनेंट क्रिएट करेंगे, क्योंकि हमने बताया था React JS में क्या होता है, रीयूजेबल कंपोनेंट हम क्रिएट करते हैं, उन कंपोनेंट को हम यूज कर लेते हैं, बार बार यूज कर सकते हैं। एक बार हमें क्रिएट करना होगा फिर उनको हम यूज कर सकते हैं।
जैसे कोई साइट है तो उसमें लेट से कोई हेडर है, फुटर है, तो हम क्या करेंगे, हेडर हर पेज में बार बार काम में आएगा, तो हम क्या करेंगे, हेडर का एक यहाँ पे कंपोनेंट बना लेंगे और फिर हमें को उसको बार बार वो कोड नहीं लिखना पड़ेगा, हम सिंपल उसको कंपोनेंट को यूज़ कर लेंगे। इसी तरीके से फुटर है, फुटर का जो कोड है उसका हम कंपोनेंट बना लेंगे और उसको बार बार हम वापस से नहीं लिखना पड़ेगा सारा कोड, हम उसको कंपोनेंट को यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या किया, ऐसे हम कंपोनेंट में पूरा एच टी एम एल कोड लिख सकते हैं, पूरा हेडर का कोड, पूरा फुटर का कोड लिख सकते हैं, बट अभी समझने के लिए हम बिल्कुल सिंपल रख रहे हैं। तो हमने क्या किया, यहाँ पे एक ऐप नाम का कंपोनेंट बनाया, ऐप डॉट जे एस फाइल बनाई थी मैंने। अब इसमें यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे अब ये किस तरीके से कंपोनेंट बनाते हैं, कंपोनेंट क्या होते हैं, ये हम आगे और बात करेंगे। अभी सिर्फ आपको इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देना है कि कैसे हम कंपोनेंट क्रिएट करते हैं। यहाँ पे फंक्शन ऐप, यहाँ पे एक ऐप नाम का कंपोनेंट यहाँ पे क्रिएट किया है, ठीक है, जिसका नाम है ऐप, कंपोनेंट क्रिएट किया। अब इसमें रिटर्न होता है, फंक्शन है तो रिटर्न करेगा, और रिटर्न करेगा तो यहाँ पे हमने क्या किया, एक ड्यू टैग की सहायता से यहाँ पे हेलो वर्ल्ड ये हमने यहाँ पे प्रिंट किया है, ठीक है। मतलब हमने एक, अब इसमें सिर्फ हमने हेलो वर्ल्ड लिखा है, यहाँ पे पूरा आप एच टी एम एल का कोड लिख सकते हैं, कितना भी बड़ा, पूरा हेडर का कोड लिख सकते हैं, पूरा फुटर का कोड लिख सकते हैं, ठीक है। और ये लिखने के बाद यहाँ पे आपको इसको एक्सपोर्ट करना होगा ताकि हम इसको और फाइल में यूज कर सकें। तो हमने इसको एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट और जो ऐप के कंपोनेंट क्रिएट किया था ऐप नाम से, उसको एक्सपोर्ट कर दिया, ठीक है। तो अब क्या किया, यहाँ पे हमने एक सिंपल, यहाँ पे हमने एक ऐप नाम का कंपोनेंट क्रिएट कर लिया जो कि हेलो वर्ल्ड प्रिंट करता है, ठीक है। अब इसको हमें क्या करना है, इसको हमें यहाँ पे दिखाना है, स्क्रीन पे दिखाना है। तो एक तरीके से जो डिव टैग है, रूट आईडी है उसकी, डिव टैग की, उस डिव एलिमेंट की, उसमें दिखाना है। तो अब उसमें दिखाना है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इंडेक्स डॉट जे एस एक फाइल है, इंडेक्स डॉट जे एस, ठीक है। तो इसमें अब हम यहाँ पे लिखेंगे, हम क्या करेंगे, मैं इसको भी रिमूव कर देता हूँ, रिएक्ट स्ट्रिक्ट मोड है, इसको मैं रिमूव कर देता हूँ और इसको भी मैं रिमूव कर देता हूँ। सिंपल जो भी काम की चीज़ें हैं वो रखेंगे हम बिल्कुल यहाँ पे इस तरीके से, वन मिनट, कुछ इस तरीके से समझ सकते हैं, वन लाइन का कोड है, ठीक है। और यहाँ पे जो इंडेक्स डॉट सी एस एस है इसको मैं रिमूव कर सकता हूँ क्योंकि हमें अभी सी एस एस फाइल का कोई काम नहीं है। जब काम होगा तो इसको हम इंपोर्ट कर लेंगे, जो भी फाइल से हमें जो रिक्वायर्ड फाइल्स हैं उनको हम इंपोर्ट करके हुए चलेंगे। तो जैसे यहाँ पे सबसे पहले इंपोर्ट किया इसने रिएक्ट को, और फिर रिएक्ट डॉम है, इनको आपने इंपोर्ट किया। ये हर फाइल में आप एक तरीके से इंपोर्ट करते हुए चलेंगे क्योंकि इनका काम पड़ेगा। सो यहाँ पे हम इनको इंपोर्ट कर लेंगे, इन दोनों को, रिएक्ट को और रिएक्ट डॉम को। फिर हमने जो ऐप नाम का कंपोनेंट क्रिएट किया है ये, ठीक है, ये कंपोनेंट क्रिएट कर लिया हमने ऐप नाम का। अब हमने बताया था कि इसको दूसरी फाइल में यूज कर सकते हैं, तो हम इसको कंपोनेंट को क्रिएट यूज करेंगे तो हमें क्या करना होगा, इस फाइल को इंपोर्ट करना होगा ऐप डॉट जे एस को। तो हमने क्या किया, यहाँ पे इंपोर्ट ऐप फ्रॉम ये पाथ, जो ऐप नाम की फाइल है, ऐप डॉट जे एस लिखने, डॉट जे एस लिखने की ज़रूरत नहीं है आपको। क्या करना है, ऐप नाम का ये इंपोर्ट ऐप फ्रॉम इस फाइल का नाम यहाँ पे दे देंगे, पाथ दे देंगे, वहाँ से इंपोर्ट करना है। ये नाम आप कुछ भी दे सकते हैं, ठीक है। तो जैसे ऐप ही नाम दे देता हूँ मैं, इंपोर्ट ऐप, ऐप नाम से एक तरीके से इसको इंपोर्ट कर लेंगे। जब हम इसको यूज़ करेंगे तो इस नाम से यूज़ करेंगे, ठीक है। मतलब सॉरी, जो कंपोनेंट का नाम है ऐप कंपोनेंट है, कौन से कंपोनेंट को यूज़ करना है। कहने का मतलब ये है कि हमने यहाँ पे जो एक कंपोनेंट, अभी एक ही कंपोनेंट है हमारे पास ऐप नाम का, यहाँ पे और भी सारे कंपोनेंट हो सकते हैं, एक से ज़्यादा कंपोनेंट हो सकते हैं। तो कौन से कंपोनेंट को आप यूज़ कर रहे हैं, इंपोर्ट ऐप नाम के कंपोनेंट को हम इंपोर्ट कर रहे हैं। कहाँ से इंपोर्ट कर रहे हैं, इस फाइल से इंपोर्ट कर रहे हैं। डॉट जे एस लिखने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिंपल फाइल का पाथ दे देना है विद फाइल नेम। तो यहाँ पे इस कंपोनेंट को हमने इंपोर्ट कर लिया, तो अब इसको यहाँ पे हम यूज़ कर सकते हैं। तो अब हमें क्या करना है, इस कंपोनेंट को जो हमारी index dot H T M L file है यहाँ पे आपको दिखाना है एक तरीके से, ठीक है, इस डिव एलिमेंट में दिखाना है जिसकी आईडी रूट है। तो आप इसको कैसे दिखा सकते हैं, हमें डिव एलिमेंट जिसकी आईडी रूट है इसको इसमें प्रिंट इसमें दिखाना है उस ऐप को या कंपोनेंट को, ऐप नाम के कंपोनेंट को। तो हमें पता है कि हम इसमें रेंडर फंक्शन का यूज़ करते हैं, ठीक है, रिएक्ट डॉम डॉट रेंडर एक रेंडर फंक्शन है जिसमें हम क्या करेंगे, दो पैरामीटर लेगा। पहला तो लेगा उस कंपोनेंट का नाम, ठीक है, एंगुलर ब्रैकेट्स में लिखेंगे कौन सा कंपोनेंट है जिसको आप शो करवाना चाहते हैं, और सेकंड एलिमेंट ये पैरामीटर लेगा कि कहाँ पे शो करवाना चाहते हैं, ठीक है, कौन से कंपोनेंट को शो करवाना चाहते हैं, कहाँ पे शो करवाना चाहते हैं, दैट्स इट, दो पैरामीटर्स लेगा। सो हम ऐप नाम के कंपोनेंट को शो करवाना चाहते हैं, एंगुलर ब्रैकेट्स में लिखेंगे ऐप, ठीक है, इस तरीके से, कॉमा सेकंड पैरामीटर होगा कहाँ पे शो करवाना चाहते हैं, हम कहाँ पे शो करवाना चाहते हैं, एक डिव टैग है हमारे पास जिसकी आईडी रूट है, वहाँ पे शो करवाना चाहते हैं। तो हम उसको कैसे एक्सेस करेंगे, जावास्क्रिप्ट में पता होगा किसी भी एलिमेंट को एक्सेस करना है तो document dot get element by ID, by ID से हम उसको एक्सेस कर सकते हैं। तो उसको हमने यहाँ पे एक्सेस कर लिया, तो हमने बता दिया कि हमें ऐप नाम का कंपोनेंट है वो प्रिंट करवाना है एक तरीके से, वो उसको यूज़ करेंगे। कहाँ पे यूज़ करेंगे, हम डिव टैग है जिसकी आईडी रूट है उसमें यूज़ करेंगे। तो हमने यहाँ पे कंपोनेंट क्रिएट किया, कंपोनेंट को हमने यहाँ पे बता दिया, रेंडर कर रहे हैं, रेंडर फंक्शन का यूज़ करके कहाँ पे हमें उसको यूज़ करना है, दैट्स इट. तो index dot H T M L है, इसमें ऑटोमेटिक यहाँ पे वो एक तरीके से यहाँ पे यहाँ पे वो कोड है एक तरीके से आप समझ सकते हैं, यहाँ पे उसको दिखाई देगा। तो मैं इसको रिफ्रेश करूँगा तो यहाँ पे ये आपको दिखाई दे रहा है। अभी यहाँ पे सिर्फ एक डिव है, हम चाहते हैं कि कोई दूसरा डिव हो वहाँ पे हम दिखाना चाहते हैं, तो यहाँ पे हम कोई दूसरा डिव क्रिएट कर सकते हैं, उसकी आईडी क्रिएट कर सकते हैं या क्लास क्रिएट कर सकते हैं, कोई भी आईडी क्रिएट करेंगे और उस आईडी से हम उसको एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पे लेट से मैंने कोई दूसरी डिव टैग है वहाँ पे मैं उसको दिखाना चाहता हूँ, तो मैं क्या कर सकता हूँ, लेट से मैंने माई डिव नाम का एक दूसरा टैग बना लिया और दूसरा एलिमेंट बना लिया डिव टैग का यूज़ करके, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ इसमें यूज़ करना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, इसमें मैं इसमें यहाँ पे यूज़ करना चाहता हूँ तो मैं इसको माई ड्यू भी लिख सकता हूँ, वहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ, माई ड्यू लिख दूंगा तो मैं भाई मुझे इस कंपोनेंट को यहाँ पे यूज़ करना है तो वो यहाँ पे यूज़ हो जाएगा। अब इसका आउटपुट सेम ही आएगा, ठीक है, क्योंकि वो अभी आपको दिखाई नहीं देगा, डिव जो टैग है, डिव एलिमेंट है वो वहीं पे है, ठीक है। कहने का मतलब है इसको आप कहीं भी यूज कर सकते हैं। आपने एक बार कंपोनेंट क्रिएट कर लिया है, उसको आप कहीं भी यूज कर सकते हैं रेंडर फंक्शन का यूज करके, ठीक है। सो ये सिंपल सा था जिसमें हमने देखा किस तरीके से यहाँ पे वर्क करता है हमारा प्रोजेक्ट, जिसमें तीन फाइल्स हैं जिन पे आपको काम करना है एक तरीके से, index dot H T M L, index dot J S और यहाँ पे ऐप डॉट जे एस, जिसमें हमने ऐप नाम का कंपोनेंट बनाया है। और भी कंपोनेंट बनाएंगे, कंपोनेंट कितने टाइप के होते हैं वो सब चीज़ें हम यहाँ पे आपको आगे की वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो इस वीडियो में इतना डिस्कस करेंगे। मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको समझ आई होगी, जिसमें हमने देखा कि कैसे यहाँ पे जो ऐप है, React JS app है, वो कैसे यहाँ पे वर्क करता है, कौन-कौन सी फाइल्स हैं जिनका यूज होता है, जिस काम में आती हैं, ठीक है। सो अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं यहाँ पे ऐसी ही वीडियोज़ और ट्यूटोरियल्स यहाँ पे अपलोड करता रहता हूँ। आप इस मेरे चैनल की प्लेलिस्ट को विजिट कर सकते हैं, जिस पे मैंने काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स हैं और काफ़ी सारे पीएचपी प्रोजेक्ट्स हैं वो यहाँ पे अपलोड किए हुए हैं, काफ़ी सारे वीडियोज़ हैं, ट्यूटोरियल्स हैं, वो अपलोड किए हुए हैं, तो आप एक बार प्लेलिस्ट को यहाँ पे चेक कर सकते हैं। सो इस वीडियो में इतना डिस्कस करेंगे। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.